Hello my dear student, welcome back to my channel Shivam Study Knowledge. My dear student, आज की इस video में हम class 12 geography भूगोल 2025 board exam के लिए Geography के 85 महत्वपूर्ण टॉपिक को लेकर आए हैं जो आप पढ़ लेते हैं तो बोर्ड परीक्षा में 100% यही टॉपिक पूछे जाएंगे आपके इस बार 2025 के बोर्ड एग्जाम में। तो जितने भी स्टूडेंट Geography में है, भूगोल में पेपर देने वाले हैं 2025 का, और इस बार उनका कुछ भी नहीं तैयार है, यानी उन्होंने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है और उनको कुछ नहीं समझ में आ रहा कि बोर्ड एग्जाम में हम Geography का पेपर कैसे देंगे, हमें अच्छे मार्क्स कैसे आएंगे Geography में, तो आज का ये वीडियो उनके लिए है जिनको कुछ नहीं समझ में आ रहा कि क्या करें, कैसे पढ़ाई करें, शुरू में हमें क्या करना है। तो आज का ये वीडियो आप सभी के लिए ही है। सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक इस वीडियो में मैंने इंक्लूड किया है जो आपके चैप्टर वाइज टॉपिक मिल जाएंगे। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं सभी चैप्टर वाइज टॉपिक है और इस video में हम आप सभी के लिए लेकर आए हैं। तो जितने भी स्टूडेंट मात्र ये 85 टॉपिक को पढ़ लेते हैं, पक्का 100% यही पूछा जाएगा और उनका जो टारगेट है 70 में से 70 फोड़ना, वो अचीव होगा स्टूडेंट। तो Geography के जितने भी स्टूडेंट हैं आज के इस वीडियो को कंप्लीट देखिए स्टूडेंट, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं और एक एक करके सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक को चैप्टर वाइज बताते हैं। बस आप लोग कॉपी पेन लेकर बैठ जाइए, आपसे रिक्वेस्ट है कॉपी पेन लेकर बैठ जाइए, सारे टॉपिक आपके बुक और क्वेश्चन बैंक में आसानी से मिल जाएंगे, वो भी चैप्टर वाइज, तो ढूंढने की ज्यादा आपको आवश्यकता नहीं रहेगी। यहाँ पर देखिए सबसे फर्स्ट चैप्टर, ये याद रखिए सबसे फर्स्ट चैप्टर है आपका भूगोल का, मानव भूगोल प्रकृति एवं विषय क्षेत्र। अब इसके जो इंपॉर्टेंट टॉपिक मिलते हैं चलिए वो बात कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए सबसे पहला इसका टॉपिक है मानव भूगोल को परिभाषित कीजिए, यानी आप लोगों को मानव भूगोल को परिभाषित करना है, तो मैंने काफी बार आप सभी को इसका आंसर बताया है, ठीक है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप लोगों को तैयार कर लेना है, ठीक है। दूसरा टॉपिक है मानव भूगोल की प्रकृति का वर्णन कीजिए, यानी जो मानव भूगोल की प्रकृति का वर्णन है इसका आपको वर्णन करना है। ये खासकर लघु उत्तरीय में क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी आप लोगों को तैयार कर लेना है, ठीक है। सबसे पहले आप लोग कीजिए क्या स्टूडेंट, कॉपी पेन में इन सभी क्वेश्चंस को नोट कर लीजिए, ठीक है। ये सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक आपके बोर्ड एग्जाम में 100% पूछे जाएंगे, ये गारंटी है स्टूडेंट, क्योंकि 85 ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक में लेकर आया हूं जो आपके बोर्ड एग्जाम में 2025 के बोर्ड एग्जाम में 70 में 70 आपको 100% दिलाकर जाएंगे स्टूडेंट। बस आप लोग एक भी टॉपिक को मत छोड़िएगा, ठीक है। अगला टॉपिक देखिए 3 नंबर, मानव भूगोल के विषय क्षेत्र के बारे में बताइए। तो जो आपका फर्स्ट चैप्टर है इनसे सभी ये टॉपिक आपके निकल रहे हैं।
ठीक है, तो मानव भूगोल के जो विषय क्षेत्र है इनके बारे में आपको बताना है, इसकी विवेचना कर देना है। अगला आपका टॉपिक है चार नंबर, मानव भूगोल की विभिन्न शाखाओं का वर्णन कीजिए। जो मानव भूगोल का विभिन्न शाखाएं हैं, विस्तृत उत्तरीय में का क्वेश्चन आपका पूछा जाएगा, इसको भी आप लोग पढ़ लीजिए। पांच नंबर टॉपिक है मानव भूगोल के अध्ययन का उद्देश्य क्या है। ठीक है, यानी इसके अध्ययन का उद्देश्य किस तरह से है इसके बारे में आप लोगों को बताना है। ठीक है स्टूडेंट, तो ये पांच टॉपिक आपके चैप्टर वन से बनते हैं, तो इसको भी आप लोग तैयार कर लीजिए। अगला टॉपिक देख लेते हैं, अगला चैप्टर देख लेते हैं, फिर उसके टॉपिक को हम देखते हैं स्टूडेंट। ठीक है, अगला चैप्टर है दूसरा नंबर, विश्व जनसंख्या वितरण घनत्व और वृद्धि। ठीक है, ये आपका सेकंड चैप्टर है और सेकंड चैप्टर के कितने टॉपिक बनते हैं चलिए देखते हैं। नंबर छह नंबर टॉपिक इसका, जनसंख्या घनत्व को परिभाषित कीजिए। यानी जनसंख्या घनत्व को आपको परिभाषित करना है, क्योंकि चैप्टर का नाम है विश्व जनसंख्या, तो भैया जनसंख्या के बारे में जानना तो कंपलसरी है। ठीक है स्टूडेंट, उसके बाद में देख लेते हैं अगला, यहाँ पर सात नंबर टॉपिक देखिए इसका, प्रतिकर्ष और अपकर्ष कारक क्या है इसके बारे में आप लोगों को बताना है। ठीक है, प्रतिकर्ष और अपकर्ष कारक में आपको अंतर बताना रहेगा, ये भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी आपको तैयार कर लेना है। आठ नंबर टॉपिक है जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले कारकों को बताना है। ठीक है, इसको भी आप लोगों को तैयार कर लेना। हालांकि जितने भी इसमें मैंने क्वेश्चंस को बता रहा हूँ, टॉपिक को बता रहा हूँ, ये सभी टॉपिक आपकी बोर्ड एग्जाम में पूछे जाएंगे। बस आप लोगों को करना क्या है, सिंपल सा आपको इन सभी क्वेश्चंस को अपने क्वेश्चन बैंक में, विद्या क्वेश्चन बैंक, अरिहंत या मास्टरमाइंड, जो भी क्वेश्चन बैंक आपने लिया है उसमें इसका चैप्टर वाइज आंसर देखिएगा। आपको बहुविकल्पीय छोड़कर अति लघु उत्तरीय, लघु उत्तरीय और विस्तृत उत्तरीय में ये तीनों टाइप के क्वेश्चंस मिल जाएंगे, उसका आंसर आप लोग तैयार कर लीजिए। आंसर नहीं तैयार करना चाहते तो आप हमारे चैनल पर विजिट कीजिए, आपको मैंने Geography पे सभी संपूर्ण तैयारी कराई हुई है। नौ नंबर आपका टॉपिक है जनसंख्या का प्रवास क्या है भैया। के बाद में देखिए दस नंबर टॉपिक जनांकिकीय संक्रमण क्या है। देखिए जनांकिकीय संक्रमण के बारे में आपका काफी पूछे जाएंगे कि जनांकिकीय संक्रमण की तीन अवस्थाओं के बारे में बताइए। ठीक है, जनांकिकीय संक्रमण की सिद्धांत की विभिन्न शाखाओं का वर्णन कीजिए। तो इन सभी टॉपिक यानी क्वेश्चंस के रूप में पूछे जाएंगे, इसको मैं टॉपिक का नाम देता हूँ स्टूडेंट। ग्यारह नंबर आपका टॉपिक है जनसंख्या परिवर्तन के घटकों के बारे में आपको बताना है कि कितने घटक है। ठीक है स्टूडेंट, अब हमारा तीसरा चैप्टर आ जाता है मानव विकास। क्या है? मानव विकास। इसके टॉपिक को देख लेते हैं। बारह नंबर आपका जो टॉपिक है मानव विकास का सूचकांक। ठीक है, मानव विकास के सूचकांक की अवधारणा आपको दे रहा है। अगला टॉपिक है तेरह नंबर, मानव विकास के चार स्तंभों का वर्णन कीजिए। अब जो चार स्तंभ है आप लोगों को पता ही होगा, समता, सतत पोषणीयता, उत्पादकता और सशक्तिकरण। इन चारों टॉपिक को यानी चारों जो स्तंभ है इनके बारे में बताना है। चौदह नंबर टॉपिक है आपका वृद्धि और विकास में विभेद कीजिए। इसके यानी वृद्धि और विकास में आपको क्या करना है, विभेद करना है।
पंद्रह नंबर टॉपिक है मानव विकास के उपागमों का वर्णन कीजिए, ठीक है। आप लोगों को क्या करना है, इसका वर्णन करना है मानव विकास के, जैसे आय उपागम, क्षमता उपागम, कल्याण उपागम और न्यूनतम आवश्यकता उपागम, इनके बारे में आप लोगों को तैयार कर लेना है स्टूडेंट। ये पचासी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, याद रखिएगा, Geography के लिए है। और ऐसे ही मैं हर एक स्टूडेंट के लिए और हर एक सब्जेक्ट का मैं टॉपिक लेकर आ रहा हूँ स्टूडेंट। बस आप हमारे चैनल से जुड़ जाइए। मैं पूर्ण रूप से जो हमारे आर्ट्स के विद्यार्थी हैं, जो हमारे आर्ट्स साइड के स्टूडेंट हैं, मैं उनकी पूर्ण रूप से तैयारी करा रहा हूँ इस चैनल पर। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इस चैनल पर आपको देखने को मिल जाएगा। कॉपी कैसे लिखते हैं और आपको कुछ नहीं समझ में आ रहा कि कैसे तैयारी करें, क्या स्ट्रैटेजी रहनी चाहिए और किस सब्जेक्ट के कितना टाइम देना चाहिए, तो सारी चीज़ें आपको इस चैनल पर मिलेंगी स्टूडेंट। चौथा नंबर चैप्टर है प्राथमिक क्रियाएं, ठीक है। प्राथमिक क्रियाएं के कौन कौन से आपके टॉपिक बनते हैं, देखिए आपके सोलह नंबर टॉपिक है आदिकालीन निर्वाह कृषि, यहाँ पर आदिकालीन हो जाएगा, ठीक है। आदिकालीन निर्वाह कृषि की टिप्पणी आपको देना है, ठीक है स्टूडेंट, इसके बारे में। सत्रह नंबर टॉपिक है मिश्रित कृषि की विशेषताएं बताइए, ये भी आपका वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। जो मिश्रित कृषि है इसकी विशेषताएं का आपको क्या करना है, वर्णन देना है या वर्णन कीजिए, विशेषताएं बताइए, ठीक है। इसको भी आप लोगों को अच्छे से तैयार कर लेना है। इसमें और भी टॉपिक है, चार नंबर प्राथमिक क्रियाएं में अट्ठारह नंबर टॉपिक देख लेते हैं। हाँ ये देखिए अट्ठारह नंबर टॉपिक है स्टूडेंट कि चलवासी पशुचारण वाणिज्य पशुधन में क्या है, यानी चलवासी पशुचारण और वाणिज्य धन पशुपालन में अंतर बताइए, ठीक है। दोनों में अंतर पूछा जाएगा तो इसको भी आप लोग तैयार कर लीजिएगा। उन्नीस नंबर टॉपिक है आधुनिक कृषि के प्रकारों का वर्णन कीजिए, ठीक है। तो हमें आधुनिक जो कृषि है इसके प्रकारों का वर्णन करना है, ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। बीस नंबर टॉपिक है रोपण कृषि पर निबंध लिखिए, ठीक है। हमें रोपण कृषि पर निबंध लिखना है, इसको भी तैयार कर लेना है। इक्कीस नंबर टॉपिक है सहकारी कृषि एवं सामूहिक कृषि में विभेद कीजिए, ठीक है, या सहकारी कृषि किसे कहते हैं इसके बारे में बताना है। सामूहिक कृषि क्या होता है, दोनों में विशेषताएं बताना रहेगा, ठीक है, अलग अलग। तो ये हमारा इक्कीस टॉपिक कंप्लीट हो चुका है। सभी आप लोग वीडियो को आराम से रोककर देख सकते हैं। पांच नंबर चैप्टर है द्वितीय क्रियाएं, ठीक है, जो आपका फाइव नंबर चैप्टर है द्वितीय क्रियाएं, इसके जो टॉपिक बनते हैं यहाँ पर देखिए बाईस नंबर इसके टॉपिक है कि द्वितीय व्यवसाय क्या है, ये भी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसके बारे में आपको तैयार करना है। तेईस नंबर टॉपिक है आपका कुटीर उद्योग और लघु उद्योग में आपको अंतर स्पष्ट करना है, अंतर बताना है। चौबीस नंबर टॉपिक है प्राथमिक गतिविधियां और द्वितीय गतिविधियों के बारे में बताना है, ठीक है। ये सभी आपके चैप्टर फाइव में टॉपिक मिलेंगे, ठीक है। आप लोगों को प्राथमिक एवं द्वितीय गतिविधियों में अंतर बताना है, विभेद दोनों सब सेम ही है, विभेद कह लीजिए या आप इसको अंतर कह लीजिए, ठीक है स्टूडेंट। तो कंफ्यूज मत होइएगा, ऐसे ही क्वेश्चंस आपके बोर्ड परीक्षा में पूछे जाएंगे। पच्चीस नंबर टॉपिक है स्वच्छंद उद्योग की, यहाँ पर देखिए स्वच्छंद उद्योग की व्याख्या कीजिए या टिप्पणी लिखिए, ठीक है, ऐसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। 26 नंबर टॉपिक है आकार के आधार पर उद्योग का वर्गीकरण प्रस्तुत कीजिए, ऐसा क्वेश्चन पूछा जाएगा, इसको भी आप लोग अच्छे से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। 6 नंबर आपका चैप्टर है द्वितीय और चतुर्थ क्रियाकलाप, ठीक है, तृतीय और चतुर्थ क्रियाकलाप आपका Class 12 Geography का ये आपका कौ-, कौन सा चैप्टर है स्टूडेंट, 6 नंबर चैप्टर। इसमें देखिए 27 नंबर टॉपिक है फुटकर व्यापार क्या होता है, ठीक है, आपको फुटकर व्यापार के बारे में स्पष्टता बताना है कि फुटकर व्यापार क्या है। 28 नंबर आपका टॉपिक है पंचम क्रियाकलाप के बारे में बताना है, ठीक है, पंचम जो क्रियाकलाप है ना स्टूडेंट, इसके बारे में आपको बताना है, ठीक है। 29 नंबर टॉपिक है संचार के कार्य बताइए, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है स्टूडेंट। ये सभी Geography के इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो आप लोग पढ़ लेते हैं तो इससे बाहर आपका 100% में गारंटी लेता हूं, आपको और भी कुछ पढ़ने की आवश्यकता नहीं रहेगी। आपका लगभग क्या है 80% क्वेश्चंस तैयार हो जाएगा। बाकी का जो आपका 8 क्वेश्चंस वो विकल्पीय बनता है, उसको भी आप लोगों को अच्छे से अलग पढ़ लेना है, ठीक है स्टूडेंट। तो पंचम क्रियाकलाप के बारे में संक्षिप्त टिप्पणी देखिए। संचार क्या है स्टूडेंट, इसके कार्य को आपको बताना है, संचार से आप क्या समझते हैं, इसके प्रमुख सेवाओं का वर्णन कीजिए, तो ऐसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसमें और भी टॉपिक है स्टूडेंट 6 नंबर में, देखिए जैसे कि यहाँ पर देखिए कि द्वितीयक क्रियाकलापों का वर्णन कीजिए, ये भी आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक है वीवीआई, ठीक है, जो इसका वर्णन करना है। 31 नंबर टॉपिक है संचार से आप क्या समझते हैं, इसकी सेवाओं के बारे में बताइए, जैसा कि मैंने आपको बताया। 32 नंबर टॉपिक है पर्यटन के महत्व पर टिप्पणी दीजिए, ठीक है भैया, हमें पर्यटन के महत्व का जो है टिप्पणी दे रहा है, ये खासकर आपके किसमें, खासकर ये दीर्घ उत्तरीय में पूछा जाएगा, जो कि 6 नंबर का एक क्वेश्चन होता है ना Geography में, इसमें पूछा जा सकता है कि पर्यटन के महत्व पर टिप्पणी लिखिए, तो पूरा डिटेल में क्वेश्चन पूछा जाएगा, इसको आप लोगों को अच्छे से पढ़ लेना है, अच्छे से तैयार कर लेना है, ठीक है स्टूडेंट। जिन भी स्टूडेंट को कुछ भी नहीं समझ में आ रहा क्या पढ़े, अभी तक टाइम हमारा कम है, ठीक है, और हमें Geography में कैसे पढ़ने चाहिए, तो ये टॉपिक वीडियो देख लीजिए, सारा डाउट उनका क्लियर हो जाएगा स्टूडेंट। आप लोगों ने क्वेश्चन बैंक तो अपना लिया ही होगा, चाहे जो भी क्वेश्चन बुक लिया है ले लीजिए, नहीं लिया है तो क्वेश्चन बैंक आप लोग ले लीजिए, चाहे जो भी कंपनी का, ठीक है, ले लेंगे तो सारे क्वेश्चंस का आंसर आपको उसी में मिल जाएगा। 7 नंबर चैप्टर देखिए, यहाँ पर पूछा गया कि परिवहन एवं संचार, जो आपका 7 नंबर चैप्टर है परिवहन एवं संचार, इसके टॉपिक को देख लेते हैं। 33 नंबर इसका टॉपिक है जल परिवहन के लाभ को बताइए। जो जल परिवहन का लाभ है ये क्या होता है, इसके बारे में आपको बताना है, ठीक है। परिवहन क्या है इसके बारे में आपको बताना है। 34 नंबर टॉपिक है विश्व के प्रमुख आंतरिक जलमार्गों का वर्णन कीजिए, ठीक है, ये भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो कि विश्व का जो प्रमुख आंतरिक जलमार्ग है इसके बारे में आपको बताना है।
पैंतीस नंबर आपका जो है टॉपिक है पाइपलाइन परिवहन के महत्व को बताइए, ठीक है। जो पाइपलाइन परिवहन है इसके महत्व पर प्रकाश डालिए, क्वेश्चन पूछा जाएगा। छत्तीस नंबर टॉपिक है विश्व व्यापार में पनामा स्वेज नहर के बारे में बताइए, ठीक है। जो विश्व व्यापार में पनामा और स्वेज नहर है इसके बारे में आपको डिटेल में बताना है। सैंतीस नंबर टॉपिक है यहाँ पर प्रशांत महासागर के प्रमुख जलमार्गों के बारे में आपको बताना है, ठीक है। जो प्रशांत महासागर के प्रमुख जलमार्गों का वर्णन करना है, ठीक है, या विश्व के प्रमुख समुद्री मार्गों का उल्लेख कीजिए, ऐसा अथवा करके क्वेश्चंस में पूछा जाएगा, तो इसको भी आप लोग तैयार कर लीजिएगा, ठीक है स्टूडेंट। जो परिवहन एवं संचार से टॉपिक बन रहे हैं, इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगला टॉपिक देखिए यहाँ पर आठ नंबर चैप्टर से अंतरराष्ट्रीय व्यापार, चैप्टर आठ नंबर है चैप्टर आठ अंतरराष्ट्रीय व्यापार। इसके अड़तीस नंबर टॉपिक है अंतरराष्ट्रीय व्यापार का महत्व बताइए, ये भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है स्टूडेंट, इसको भी आप लोगों को अच्छे से पढ़ लेना है, ठीक है, अंतरराष्ट्रीय व्यापार का महत्व। उनतालीस नंबर टॉपिक है विश्व व्यापार संगठन के बारे में बताइए स्टूडेंट, ठीक है। तो जो विश्व व्यापार संगठन है ये क्या होता है, विश्व व्यापार संगठन W T O world trade organisation, इसका फुल फॉर्म है स्टूडेंट, ठीक है, शॉर्टकट में डब्ल्यू टी ओ कहते हैं इसको, ठीक है। चालीस नंबर टॉपिक देखिए, पतन से आप क्या समझते हैं, ठीक है स्टूडेंट, पतन से आप क्या समझते हैं इसके बारे में आपको डिटेल में समझाना पड़ेगा। इकतालीस नंबर टॉपिक है मुंबई बंदरगाह की भौगोलिक अवस्थित के बारे में आपको समझाना है, इसका वर्णन करना है, जो मुंबई बंदरगाह है, ठीक है स्टूडेंट, इसको भी आप लोगों को अच्छे से तैयार कर लेना है। उसके बाद में देखिए अगला चैप्टर आ चुका है, ठीक है, यानी सेक्शन बी से स्टूडेंट, यहाँ पर आप देख सकते हैं सेक्शन बी से यानी खंड खा से आपका अब ये सारे टॉपिक आए हुए हैं जो कि बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है स्टूडेंट। नौ नंबर चैप्टर है यहाँ पर देखिए जनसंख्या वितरण, घनत्व वृद्धि और संगठन, इसके बारे में बताना है जो आपका चैप्टर कौन सा है, नौ नंबर चैप्टर है खंड खा का। इसमें बयालीस नंबर टॉपिक है जनसंख्या वृद्धि के बारे में आपको बताना है, ठीक है स्टूडेंट, जनसंख्या संगठन क्या है, जनसंख्या वृद्धि क्या है, ठीक है, आपसे क्या समझते हैं जनसंख्या वृद्धि से, ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी आप लोग तैयार कर लीजिएगा स्टूडेंट। तिरालीस नंबर टॉपिक है भारत के जनसंख्या के घनत्व के बारे में बताइए, ठीक है, ये भी आपका वीवीआई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी आप लोग तैयार कर लीजिए, पेपर में पूछा जाएगा। चौवालीस नंबर टॉपिक है भारत में जनसंख्या वितरण को प्रभावित करने वाले कारक बताइए या इसका विवेचना कीजिए, ठीक है, ये भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी आप लोग तैयार कर लीजिएगा। पैंतालीस नंबर आपका टॉपिक है जनसंख्या विस्फोट क्या होता है, ठीक है स्टूडेंट, जनसंख्या विस्फोट के बारे में आप लोगों को बताना रहेगा कि जनसंख्या विस्फोट कैसे होता है, ठीक है, ये भी आपका वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी आप लोग तैयार कर लीजिएगा। छियालीस नंबर टॉपिक है जनसंख्या वृद्धि के क्षेत्रीय विभिन्नताओं के बारे में बताइए, ठीक है, हमें जो जनसंख्या वृद्धि के क्षेत्रीय विभिन्नताएं हैं इनके बारे में बताना है, इस पर प्रकाश डालना है, तो ये भी आपका वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको तैयार कर लीजिएगा, इससे बाहर नहीं आएगा, सत्तर में सत्तर फोड़ने का टारगेट है आपका, तो ये सभी क्वेश्चंस को आप लोगों को अच्छे से तैयार कर लेना है स्टूडेंट। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वायरल प्रश्न है, वायरल, ठीक है, न्यू पेपर पैटर्न पर आधारित है, ठीक है, तैयार कर लीजिए, पेपर में हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा। दस नंबर चैप्टर देखिए, मानव बस्तियां क्या होता है, ठीक है, मानव बस्तियों के बारे में हमें बताना है कि मानव बस्तियां क्या है, ठीक है। तो आपका दस नंबर चैप्टर है, इसी के ऊपर मानव बस्तियां के ऊपर। सैंतालीस नंबर टॉपिक है, मानव बस्ती से आपका क्या अभिप्राय है, इसके बारे में बताना है, ठीक है। मानव बस्ती से क्या अभिप्राय है, अति लघु उत्तरीय में ज़्यादातर ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अड़तालीस नंबर टॉपिक है, भारत की ग्रामीण बस्तियों पर प्रकाश डालिए, ठीक है। भारत की जो ग्रामीण बस्तियां इनके प्रकारों के बारे में बताना, इनके प्रकाश डाला, यानी अथवा करके काफी क्वेश्चन मानव बस्तियों से रिलेटेड पूछा जाएगा, भारत की ग्रामीण बस्तियों से रिलेटेड पूछा जाएगा। उनचास नंबर आपका टॉपिक है, गुच्छित बस्तियां क्या होता है, ठीक है, गुच्छित बस्तियों के परिभाषित कीजिए या पल्ली बस्तियां क्या होता है, इसके बारे में क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। आंसर मैंने ऑलरेडी चैनल पर दिया है, जो हमारे स्टूडेंट मॉडल पेपर का वीडियोज देखते होंगे, ठीक है स्टूडेंट, उनको सारी चीज़ें पता होगी, क्योंकि मैं सारे क्वेश्चंस उसी में ज़्यादातर सॉल्व कराता हूँ। पचास नंबर टॉपिक है, ग्रामीण एवं नगरीय बस्तियों के बारे में बताइए। इक्यावन नंबर टॉपिक है, भारत के नगरों के विकास का क्रम कैसा है, इसके बारे में आपको स्पष्टता बताना है। अगला टॉपिक देख लीजिए, यहाँ पर ग्यारह नंबर चैप्टर देखिए, ग्यारह नंबर चैप्टर है भू संसाधन तथा कृषि, ठीक है। भू संसाधन तथा कृषि के देखिए बावन नंबर टॉपिक, शुष्क कृषि तथा आर्द्र कृषि में अंतर कीजिए, ठीक है, या अंतर क्या है शुष्क कृषि तथा आर्द्र कृषि में, ये आपको स्पष्टता बताना है डियर स्टूडेंट, ठीक है। इसको भी आप लोग अच्छे से पढ़ लीजिएगा। उसके बाद में देख लीजिए, इसमें और भी टॉपिक है शुष्क कृषि में। तिरपन नंबर टॉपिक देखिए, भारत में फसल की ऋतुएं कैसी हैं, ठीक है, जो भारत में फसल की ऋतुएं हैं ये कैसी हैं, इन पे आपको टिप्पणी लिखना है, इंपॉर्टेंट है। चौवन नंबर टॉपिक है, चाय व कॉफी की कृषि पर आपको संक्षेप में बताना है कि क्या है भैया, ठीक है। पचपन नंबर टॉपिक है, चावल की फसल पर संक्षिप्त वर्णन कीजिए। इस पर आपको लघु उत्तरीय में ज्यादातर ये क्वेश्चन पूछा जाएगा, जो कि चार नंबर का आपका भूगोल में होता है। छप्पन नंबर टॉपिक है, भारत में भू उपयोग का प्रमुख संवर्गों के बारे में बताना है, इसका उल्लेख करना है। सत्तावन नंबर टॉपिक है, भारतीय कृषि की समस्याएं क्या है भैया, ठीक है, इनके बारे में आपको डिटेल में बताना है, ठीक है, इसका वर्णन करना है, इसकी समस्याओं की विवेचना करना है, ठीक है, अथवा करके ज्यादातर ये क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो ये भी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगला चैप्टर है बारह नंबर, जल संसाधन, ठीक है, जल संसाधन से भी काफी क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं, जैसे अट्ठावन नंबर टॉपिक है, भारत में जल संरक्षण क्या है, ठीक है, भारत में जो जल संरक्षण है इसके बारे में आपको डिटेल में बताना है। उनसठ नंबर टॉपिक है, भारत में सिंचाई के साधन, ठीक है, भारत में जो सिंचाई के साधन है इसके बारे में आपको डिटेली बताना है और संरक्षण के उपायों का वर्णन करना है आपको। साठ नंबर टॉपिक है, जल संभर विकास लाभ क्या है, इससे आप क्या समझते हैं, ठीक है, इससे लाभ तथा अपेक्षित परिणाम को आपको बताना रहेगा। लंबा क्वेश्चन हो जाता है, ठीक है, लेकिन शॉर्ट में मैं करके आपको समझा देता हूँ कि ये ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे बोर्ड एग्जाम में, और आपके ये सभी क्वेश्चंस विद्या क्वेश्चन बैंक या कोई भी क्वेश्चन बैंक हो, उसमें आपको चैप्टर वाइज देखने को मिल जाएगा। इसीलिए मैं आपको प्रॉब्लम ना हो, इसीलिए मैं चैप्टर वाइज आपको बता रहा हूँ ताकि कोई भी आपको प्रॉब्लम ना हो। और इसका यदि आप स्टूडेंट पूरा सोल्यूशन चाहते हैं, यानी 100% सभी का पूरा सोल्यूशन चाहते हैं, तो आप लोग क्या है ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो पर 1000 लाइक करा दीजिए स्टूडेंट, ठीक है। 1000 लाइक, ज़्यादा टारगेट नहीं है बड़ा, 1000 लाइक करा दीजिए, मैं इसका पूरा सोल्यूशन इस वीडियो पर यानी इस चैनल पर आपको अपलोड करके दिखा दूंगा पूरे का पूरा, चाहे वो 2 घंटे का वीडियो बने या 3 घंटे का, मैं सभी का सोल्यूशन लेकर आऊंगा इस चैनल पर, ठीक है। 13 नंबर चैप्टर देखिए, खनिज तथा ऊर्जा संसाधन क्या है, इसके बारे में आपको बताना रहेगा। इसमें 61 नंबर टॉपिक है, खनिज क्या है भैया इसके बारे में बताइए, ठीक है, खनिज का परिभाषा देना है। 62 नंबर टॉपिक है, भारत में पेट्रोलियम संसाधन के ऊपर टिप्पणी लिखिए, ये भी आपका इंपॉर्टेंट आपका है, ठीक है क्वेश्चन। तिरसठ नंबर टॉपिक देखिए यहाँ पर, जैव ऊर्जा क्या है, इसका महत्व क्या है, ठीक है, इसके स्टूडेंट जैव ऊर्जा का महत्व बताइए, लघु उत्तरीय में क्वेश्चन पूछा जाएगा, इसको भी आप लोग तैयार कर लीजिएगा। चौसठ नंबर टॉपिक है, भारत में अभ्रक का वितरण, ठीक है, भारत में जो अभ्रक का वितरण है स्टूडेंट, ये कैसे है, इसके राज्यों का नाम बताइए, उत्पादन का विवरण दीजिए, दो क्षेत्रों का नाम बताइए, तो अथवा करके ज्यादातर ये क्वेश्चन पूछा जाएगा इससे रिलेटेड, इसको भी आप लोगों को तैयार कर लेना है चौसठ नंबर टॉपिक में, ठीक है। अगला क्वेश्चन टॉपिक देख लेते हैं यहाँ पर, पैंतालीस नंबर, सॉरी पैंतालीस में पैंसठ नंबर टॉपिक, संसाधन संरक्षण क्या है इसके बारे में आपको बताना है, ठीक है स्टूडेंट, संसाधन संरक्षण के बारे में डिटेल में इसका आंसर आपको देना है, ठीक है। भारत में संसाधन जो संरक्षण है, उसके बाद में भारत में संसाधन, भारत में संसाधन और संरक्षण, फिर छाछठ नंबर टॉपिक है, भारत में लौह अयस्क का उत्पादन कैसे होता है, इसके बारे में डिटेल में देना है। तो चैप्टर का नाम तेरह नंबर था, खनिज तथा ऊर्जा संसाधन, उस चैप्टर में आपको कितने छह टॉपिक है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगला चैप्टर है भारत के संदर्भ में नियोजित और सतत पोषणीय विकास, ये चौदह नंबर चैप्टर है स्टूडेंट आपके Geography चैप्टर में, ठीक है, Geography के बुक में मिल जाएगा चैप्टर, ठीक है। आप लोगों पढ़े होंगे तो आपको जानते होंगे, क्योंकि आपका इस बार पेपर है तो आपको भैया इतना तो तैयार करना पड़ेगा, ठीक है। ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और ज़्यादा बड़ा भी टॉपिक नहीं है कि सर पूरे, ये याद रखिए कि पूरे बुक का निचोड़ है, ठीक है स्टूडेंट, बस आप इतना समझ लीजिए, तैयार कर लेंगे तो रामबाण है, सत्तर में सत्तर जरूर फोड़ेंगे स्टूडेंट, ये मैं गारंटी लेता हूँ, इससे बाहर कुछ भी नहीं आएगा, लिख लीजिए, ठीक है। सड़सठ नंबर टॉपिक है, यहाँ पर देखिए नियोजन के उपागम के बारे में बताया है कि नियोजन का क्या उपागम है, ठीक है। अड़सठ नंबर टॉपिक है, सतत पोषणीय विकास की संकल्पना दीजिए, ठीक है, इसके विकास की संकल्पना को बताना है। उनहत्तर नंबर टॉपिक है, सूखा संभावित क्षेत्र का कार्यक्रम क्या है, ठीक है, जो सूखा संभावित क्षेत्र कार्यक्रम है इसकी विशेषताओं का वर्णन कीजिए, इंपॉर्टेंट है। सत्तर नंबर टॉपिक है, इंदिरा गांधी नहर कमांड क्षेत्र के बारे में बताना है स्टूडेंट, ठीक है। तो जो इंदिरा गांधी नहर कमांड क्षेत्र है, ठीक है स्टूडेंट, डियर स्टूडेंट, इसके बारे में बताना कि भारत में सतत पोषणीय विकास को बढ़ावा देने के लिए इसका जो इंदिरा गांधी नहर कमांड है इसका क्या योगदान था, ठीक है।
डिटेल में आपको बताना रहेगा। इकहत्तर नंबर टॉपिक है पर्वतीय क्षेत्र के विकास कार्यक्रम को आपको बताना है, इसके बारे में बताना है। तो ये टोटल पांच टॉपिक थे जो कि आपके चौदह नंबर चैप्टर थे। अगला चैप्टर है आपका परिवहन तथा संचार। परिवहन तथा संचार पंद्रह नंबर चैप्टर है। बहत्तर नंबर इसका टॉपिक है कि परिवहन के प्रमुख साधन क्या है, ठीक है, हमें परिवहन के प्रमुख साधन के बारे में बताना है। परिवहन से आप क्या समझते हैं, तो ये कंपलसरी स्टूडेंट याद रखिएगा, जो चैप्टर है उससे रिलेटेड उनका परिभाषा पूछा जाता है तो आपको पढ़ लेना है। तिहत्तर नंबर टॉपिक है सड़क परिवहन क्या होता है, इसके बारे में आपको बताना है, सड़क परिवहन का परिभाषा देना है। चौहत्तर नंबर टॉपिक है स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना, ठीक है, आप लोगों को मैंने काफी बार बताया कि इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाएगा, जो स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना है इसको समझाइए, ठीक है, या स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना को आपको क्या समझते हैं, इसकी परियोजनाओं का उल्लेख कीजिए। भारत में राष्ट्रीय, ठीक है, राष्ट्रीय महामार्ग के विकास के बारे में बताइए, तो अति अथवा करके क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है। तो जैसा कि मैंने बताया आपका अथवा रख के काफी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पचहत्तर नंबर टॉपिक है रेल परिवहन क्या है, भारत में रेल परिवहन का क्या महत्व है, इसके बारे में आपको डिटेल में समझाना रहेगा, ठीक है। अगला चैप्टर देखिए यहाँ पर सोलह नंबर अंतरराष्ट्रीय व्यापार, ये आपका खंड खा का सारे चैप्टर है अंतरराष्ट्रीय व्यापार में। छिहत्तर नंबर टॉपिक है भारत के विदेश व्यापार क्या है, भारत के जो विदेशी व्यापार है वो कैसे है, इनके बारे में आपको बताना है, ठीक है स्टूडेंट, कि इसकी प्रमुख विशेषताओं के बारे में बताइए। सतहत्तर नंबर आपका टॉपिक है कांडला, यहाँ पर देखिए कांडला तथा मुंबई पतन पर टिप्पणी लिखिए, ये भी इंपॉर्टेंट आपका है टॉपिक। उसके बाद में देखिए अठहत्तर नंबर भारत में आयात व्यापार के बारे में बताना है, ठीक है, जो आयात व्यापार है ना, भारत के आयात व्यापार, आयात और निर्यात, ऐसे टॉपिक आएंगे, यानी इंपोर्ट और एक्सपोर्ट जिसको हम कहते हैं, ऐसे टॉपिक आपके पूछे जाएंगे। उन्यासी नंबर टॉपिक देखिए जो कि भारत के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से रिलेटेड है, इसको भी आप लोग तैयार कर लीजिएगा। लास्ट चैप्टर बचता है स्टूडेंट सत्रह नंबर भौगोलिक परिप्रेक्ष्य में चयनित कुछ मुद्दे एवं समस्याएं, ये आपका सत्रह नंबर चैप्टर है और आखिरी इसमें चैप्टर है भूगोल में। इसमें अस्सी नंबर टॉपिक है कि टिप्पणी लिखिए वायु प्रदूषण पर, ठीक है भैया, हमें टिप्पणी लिखना है वायु प्रदूषण के इसके स्रोतों के बारे में बताना है। इक्यासी नंबर टॉपिक है भारत में जल प्रदूषण को परिभाषित कीजिए, ठीक है, ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसके बारे में भी आप लोगों को पढ़कर जाना है। अगला टॉपिक है यहाँ पर बयासी नंबर प्रदूषण से आप क्या समझते हैं, ये भी आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक है भैया कि प्रदूषण से आप क्या समझते हैं, इसके बारे में बताइए। तिरासी नंबर टॉपिक है भारत में गंदी बस्तियों की समस्याएं बताइए, ठीक है, तो जो आपका मानव बस्तियां हैं उसमें भी ये क्वेश्चन पूछा जाएगा और आपके इसमें भी ये क्वेश्चन पूछा गया कि भारत की जो गंदी बस्तियां हैं इनकी समस्याओं का वर्णन कीजिए, ठीक है। चौरासी नंबर टॉपिक है भू निम्नीकरण को परिभाषित कीजिए, ठीक है, इसके बारे में भी बताना इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और अगला टॉपिक है पचासी नंबर नगरीय अपशिष्ट और कूड़ा, जो नगरीय अपशिष्ट कूड़ा है इसके बारे में आपको डिटेल में बताना है, ये भी आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक है डियर स्टूडेंट, ठीक है। तो पचासी इंपॉर्टेंट टॉपिक मैंने यहाँ पर बता दिया आपको class 12 geography के जो हमारे स्टूडेंट हैं और जिनको 70 में से 70 लेकर आना है, ये सभी टॉपिक को तैयार कर लेना है। एक भी टॉपिक को मत छोड़िएगा स्टूडेंट, आपसे रिक्वेस्ट है, इसको कॉपी में लिख लीजिए, नहीं तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, क्योंकि पेपर में 100% ये पूछे जाएंगे। ठीक है, तो ये सभी टॉपिक बोर्ड एग्जाम में पूछे जाएंगे। और आपके अति लघु उत्तरीय प्रश्न, लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, इसमें तीनों टाइप के क्वेश्चंस इंक्लूड हैं जो तैयार कर लेंगे, आपके क्वेश्चन बैंक और बुक में आंसर मिल जाएगा।